कि अभी हमारे साथ है 50 मियाओ के MLA कम स्टेट किनिस्ट कामलू मसंग जी आज हमसे इसलिए मिल रहे हैं क्यूंकि उनका जो मियाओ टु विजयनगर का रोड काफी सालों से नहीं बना है साथ ही साथ कह सकते हैं विजयनगर है वो एक इंटरनेशनल बोर्डर भी शेयर कहता है तो कल जैसे की चौनामन जो फैनाइस मिनिस्टर भी है साथ ही साथ अरुणाचर के डिपिटी चीफ मिनिस्टर भी हैं तो उनके साथ हैं बात हुआ तो क्या बात हुआ और मियाओ टु ज जैसे कल में हमें देखने को मिला था कि आपका मिटिंग रहा फिनेंस मिनिस्टर कम डी सीम के साथ में तो अपडेट किया है सब्सक्राइब कर रहा हूं सिंस 2004 लास्ट पार्ट ऑफ तो तो आज 15 कंप्लिट हो गया तो आप बात जो सही बोल रहा है लेकिन का हिस्ट्री ऐसा है कि 2004 में जब मैं एलेक्टेट हो गया तो उसका बाद में हमने प्रोसेस स्टार्ट किया था सार्वे इंवेसिगें 2008 में तो उसका बाद में प्रॉब्लेम था में इशू था वो नामदाफ नेशनल पार्क टोटल रोड लेंग मियाव तो विजाइनगर इस 157 km as per record out of which 111 12 km वो नेशनल पार्क का अंदर में आता है नामदाफा नेशनल पार्क तो उसका जू फोरेस्ट क्लेरेंस एंवर्मेरमेंटल क्लेरेंस का ही मेजर इशू था उसका बाद में काफी कोशिस करने का बाद में दिली में गया देंट क्लेरेंस वी गॉट इंट था 2012 में यह प्रोजेक्स स्टार्ट हो गया सेंक्शन हो गया और उसका बार में प्रोजेक्ट एवर्ड किया था 2014 को जन्वारे तो सर अभी जिसे कल मिटिंग हुआ तो एज एमेले वहां के रिप्रेजेंटेटिव होने ना थे आप वहां के लोगों को क्या एशूर कर पाओग हां मैं जो है एक चीज़ एलेगेशन है मेरा उपर में कि 15 साल हो गया 15 यह में रोट क्यों नहीं बना लेकिन यह रोट एग्जिस्टिंग जो है वह हम अमेले बनने से बहुत साल पहले से ही है 62 61 में डिसकावर किया देन उसका बाद में मुस्ट परवबली 65 से रोट कंस्ट्रक्शन किया होगा अंडर रोट वस एनागुरेटेट बाइलेट के राजा इन 1972 होगा मुस्ट बाद में 71 और 72 तो उसका बाद में इतना साल तो हम तो नहीं था कोई सरकार तो चल रहा था उस का लेंग है उसमें 1149.94 क्रोर का सेंक्शन हुआ तो यह रोट क्यों नहीं बना इतना साल वह एवार्ट करने के बाद में दो साल तीन साल 24 मंस 12 मंस का ही स्टिबिलिटेट प्रियोट आप कंपलीशन था लेकिन 14 में अवार्ट हुआ तो आज 20 पहुंच गया कितना साल हो गय यह तिंग 5-6 यह तो कंटेक्टर्स फाइब कंटेक्टर से उसका भी एक प्रॉब्लेम है देन डूसरा चीज जो है फंडिंग का प्रॉब्लेम है टोटल इस्टेमिटेट को जो डिपी आट डिपर्टमें आर डबलो डी ने बनाया था 385 क्रोर्स लेकिन उसको रिदूस द रोट है 149 जो है काफी नहीं है तो इसलिए स्लोडाउन भी था तो हमने बहुत काफी गवर्नर साब ने भी इंट्रेस लिया बहुत बार मीटिंग किया गवर्नर साब ने DCM RWD मंतरी हमको भी बहुत बार बुला है 5-6 ताइम साइधिंग उसका बाद में फिर CM साब का साथ म राजभवन में भी मीटिंग हुआ हाई लेवल जो उसमें मैं भी था हॉनरेबल मिनिसार RWD था तो उसका बाद में गैप फांडिंग 39 क्रूर्स देने का था वो स्टेट से कोई मिसिंग जो भी आइटेम से कहीं कहीं एक डो जगा में री नियू री अलाइनमेंट का बाद था तो उसको लेकर के सरकार ने भी एगरी किया कि गैप फांडिंग 39 क्रूर्स देगा फिर गवर्नर साहब ने भी काफी मदद किया तो नैसित से भी 6.23 क्रूर्स जो एंपन नाला है उसमें भी ब्रीच बनाने के लिए 60 मीटर्स और जो जो मीसिंग आइटेम था उस पोर् करा जो भी उस रोड पे इंगेज है और सुपर्वेजिंग अथरीटी आड़ डी का ऑफिशन्स तो कल का जो बात था कि प्रॉपर जुडिशियोस यूटिलाइशन आपड़ फांड प्रोवाइड उसको करना है एंड हम जल्दी इस रोड को थो करना है कि नेशनल इंपोर् हमरा तर्गया तो भी हम लोग कह सकते हैं रिप्रेसेंटेटिव मियाव कि बाइट विजे नगर विजे नगर तो वियाव आराम से रस्के विटा सकते हैं जा सकता है वह हम को सिसकर रहे है जी सर थेंक्यों सो मच